हेलो गाइस, राधे राधे। कैसे हो आप? I hope आप सब ठीक होंगे। गाइस यहाँ पे मैंने चोली और अंडरवेयर दोनों साथ में बनाया है और कुछ नए तरीके से मैंने cap बनाई है। पूरे वीडियो में मैंने बाल गोपाल जी का नाप लेकर ये dress बनाया है। बहुत ही इजी और आसान तरीका दिखाया है वीडियो में। तो गाइस यहाँ पे मैंने छः नंबर के कान्हा जी लिए। ये dress हम पाँच, छः और सात को आसानी से पहना सकते हैं, कुछ भी दिक्कत नहीं होती है। तो देखिए गाइस कुछ इस तरह से हमें इसको पहनाना है। बहुत ही इजी और आसान तरीका है गाइस, और लगता भी बहुत ही अच्छा है। तो आप देख सकते हैं मैंने चोली के साथ साथ अंडरवेयर भी बना दिया है। कितना बढ़िया लुक आ रहा है गाइस। आप चाहो तो ऐसे ही भी पहना सकते हैं।
गाइस मैंने और भी बहुत सारे Laddu Gopal ji के ड्रेस के, ज्वेलरी के भी वीडियोस बनाए हैं। अगर आप देखना चाहते हैं तो आप मेरी चैनल पर जाकर भी देख सकते हैं। तो कुछ इस तरह से हम घेरा पहना देंगे। तो कितना बढ़िया सा लुक आ रहा है। अब हम पहनाएंगे cap. तो ये प्यारी सी cap मैंने न्यू डिजाइन में बनाई है गाइस। तो देखिए गाइस कैसे लग रहे हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, और ज़्यादा पसंद आए तो अपने मित्रों में वीडियो को ज़रूर शेयर करना, लाइक करना, सब्सक्राइब करना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो पहले हम cap बनाएंगे। तो इसकी लंबाई साढ़े आठ इंच और चौड़ाई की साढ़े तीन इंच इसे कुछ इस तरह से सिंगल फोल्ड करके यहाँ पे टीच कर लेंगे। अब हम इसको सीधा कर लेंगे तो ये पूरी कवर सिलाई हो जाएगी। अब हम इनके ऊपर रेस को टीच करके अटैच कर देंगे। बहुत ही इजी और आसान तरीका है गाइस। इस तरह के छोटे-छोटे टुकड़ों से हम बहुत सारी अच्छी चीज़ें बना सकते हैं गाइस। तो देखिए गाइस लगाना था एक ही लेस, लेकिन इतना बचा था तो मैंने सोचा चलो यहाँ पे एक लाइन और कर देंगे तो cap की सुंदरता और भी बढ़ जाएगी। तो कुछ इस तरह से डबल फोल्ड करना है और यहाँ पे हल्का सा राउंड शेप देना है। अब हम यहाँ पे टीच कर लेंगे। बहुत ही इजी है, कुछ भी दिक्कत नहीं होती है। आसानी से हमें धीरे धीरे राउंड में टिच कर लेना है। तो ये हमारी टीच हो गई। दो उंगली में सिर आ जाता है बाल गोपाल जी का।
अगर इस तरह से समझ में नहीं आता है तो आप कान्हा जी का सिर का नाप लेकर भी cap बना सकते हैं। अब जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको हम कट कर लेंगे, धागा कट कर लेंगे। अब हम इसको सीधा कर लेंगे। तो ये हमारी प्यारी सी cap बन के रेडी है। है ना इजी तरीका। अब हम बनाएंगे घेरा। तो यहाँ पे मैंने दो पार्ट लिए हैं, दो लंबी स्ट्रिप ली है। तो इसकी लंबाई है थर्टी वन इंचेस और चौड़ाई इसकी दोनों की अलग-अलग है। तो ग्रीन की साढ़े तीन है और येलो की ढाई इंच है। अब हम सीधा भाग अंदर की तरफ रखेंगे और यहाँ पे एक सिंगल टिच करना है, कुछ भी नहीं करना है। ये टिच हो गई, इस तरह से सीधा करना है और यहाँ पे टॉप टिच लगाना है, प्रेस टिच। पर मैं साथ में लेस भी लगा दूंगी। तो एक ही सिलाई में हम दोनों काम कर लेंगे, टॉप टिच भी हो जाएगी और हमारा लेस भी लग जाएगा। तो बहुत ही इजी तरीके से पूरे वीडियो में मैंने बाल गोपाल जी का नाप लेकर ही ये ड्रेस बनाया है गाइस। तो ये हमारी टीच हो गई है गाइस। अब मैं आपको बताती हूँ कि स्ट्रिप की लंबाई कितनी है। थर्टी वन इंचेस और चौड़ाई इसकी फाइव इंचेस है। कम ज़्यादा आप अपने हिसाब से घेरा बना सकते। देखिए इस तरह का धागा धागा कपड़ा होता है तो हम यहाँ पे अस्तर का यूज़ करेंगे। तो कुछ इस तरह से सीधा भाग हम अंदर की तरफ रखेंगे। अब आपको येलो बाहर की तरफ रखना है कि ग्रीन रखना है, तो यहाँ पे मैं ग्रीन रख रही हूँ। तो कुछ इस तरह से हमें तीन साइड टिच करनी है गाइस। बहुत ही इजी तरीके से हो जाएगी टीच हमारी। तो देखिए ये हमारी टीच हो गई। अब हम इसको सीधा कर लेंगे कुछ इस तरह से और दोनों साइड दोनों किनारों पर हम अच्छे से कोने निकाल देंगे तो ड्रेस की अच्छी फिनिशिंग आएगी गाइस। अब कपड़े को अच्छी तरह से हमें बिठा देना है। बहुत ही इजी और आसान तरीका है। कपड़ा हमारा बैठ गया है और पूरा ड्रेस हमारा कवर सिलाई हो जाएगी। अब हम यहाँ पे फिर से एक बार टीच करके लेस को अटैच कर देंगे। आप चाहो तो तीन चार लेयर कर सकते हो। ऐसे भी मैंने बहुत सारे ड्रेस बनाए हैं। आप मेरी चैनल पर जीरो से नाइन तक के, बारह तक के Laddu Gopal ji का ड्रेस देख सकोगे।
और बहुत ही इजी तरीके से मैंने दिखाया है। तो ऊपर की तरफ भी मैंने टीच किया है ताकि हमारे कपड़े में कोई झोल ना पड़े। अब हम अच्छी तरह से पहले सेट करेंगे और जो एक्स्ट्रा अस्तर का कपड़ा है उसको हम कट कर लेंगे। तो ये हमारी लंबी स्ट्रिप बनके रेडी है। अब हम इस तरह से डेढ़ डेढ़ इंच के प्लेट्स लेंगे और प्लेट्स इस तरह से हमें नज़दीक नज़दीक रखने हैं और टीच करने के बाद थोड़ा हमें आगे लेना है ताकि हमारे प्लेट्स में कोई गैप ना पड़े और अच्छी तरह से सेट करते जाना है, फिर टीच करना है ताकि हमारा प्लेट्स एक भी टेढ़ा मेढ़ा ना हो। और प्लेट्स हमें Laddu Gopal जी के कमर के हिसाब से डालने हैं।
तो देखिए गाइस, बहुत ही इजी तरीके से हमारी प्लेट्स बन जाती है। तो पूरी स्ट्रिप की मैंने प्लेट्स ले ली है गाइस। तो कमर की लंबाई मैंने सेवन इंचेस रखी है।
अब हम इस तरह से घेरे को उल्टा कर देंगे और यहाँ पे नेफा बनाएंगे। तो इस तरह से डबल फोल्ड करके हमें यहाँ पे टीच कर लेनी है। तो कुछ इस तरह से दोनों साइड सिंगल फोल्ड करना है और टीच कर लेना है। फिर हमें ऊपर का जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको कट कर लेना है। ध्यान में रखना है कि हमें सिलाई कट नहीं होनी चाहिए। ये कट करने से हमारी डोरी अच्छी तरह से खिसकती है। तो कुछ इस तरह से दूरी को अंदर रखना है और अच्छी तरह से सेट करके यहाँ पे टीच कर लेना है। यहाँ पे भी डोरी पर हमें टीच नहीं करनी है। तो देखिए हमारा घेरा बनके रेडी है, है ना, इजी तरीका। अब हम बनाएंगे चोली और अंडरवेयर दोनों साथ में बनाएंगे। तो इसकी लंबाई है एट इंच और चौड़ाई इसकी थ्री पॉइंट फाइव इंच है। कुछ इस तरह से सिंगल फोल्ड करके हमें पहले टिच कर लेना है। आप चाहो तो टीच और लेस दोनों साथ में भी कर सकते हैं। तो कुछ इस तरह से हमें सिंगल फोल्ड करना है और इनके ऊपर टीच कर देना है। बहुत ही इजी तरीका है गाइस। अब हम यहाँ पे लेस को टीच करके अटैच कर देंगे। तो ये हमारी स्ट्रिप बनके रेडी हो जाएगी। ऐसी ही हम येलो की भी बनाएंगे। देखिए दोनों स्ट्रिप तैयार हो गई है।
अब हम अच्छी तरह से यहाँ पे मिलाएंगे, जो एक्स्ट्रा है उसको कट कर लेंगे और दोनों को टीच करके जोड़ देंगे कुछ इस तरह से। अब हम सीधा कर लेंगे। देखिए कितना अच्छा लुक आ रहा है। अब नीचे हम कमर में बांधने के लिए ये लेस का ही यूज़ करेंगे, तो इसको भी हम टीच करके अटैच कर देंगे। कमर में बांध सके उतना ही लेस हमें लेना है और एक्स्ट्रा कट कर लेना है। तो ये हमारी चोली और अंडरवेयर दोनों बनके रेडी है। बीच में मैंने जो सिलाई की है वो 4 इंचेस की है।